जय हिंद बच्चों। तो हम आपके लिए हाफ ईयरली एग्जामिनेशन 2024-25 क्लास 10th subject English का क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं। ये आप ही किसी साथी ने पेपर भेजा हुआ है, तो वही पेपर हम लोग आज की क्लास में देखने वाले हैं। अगर आपका हाफ ईयरली एग्जाम होने वाला है या फिर आप दे रहे हैं तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर हो सकता है। हो सकता है आपके एग्जाम में इससे एक दो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में मिल जाएं। तो आप पूरा पेपर एंड तक देखिएगा और क्वेश्चंस को समझिएगा। इसी पैटर्न पर आप अपनी तैयारी हाफ ईयरली एग्जाम की करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आप लोग वीडियो देखते हैं पर वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए करिए। तो चलिए हम लोग क्लास टेंथ सब्जेक्ट इंग्लिश का हाफ ईयरली क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको कुछ यहाँ पर निर्देश दे दिए जाते हैं, इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं, उनको आपको प्रॉपर पढ़ना है। इसके बाद क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जैसा कि आपको पता है कि आप लोगों के ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं और फिफ्टी नंबर का आपका रिटन क्वेश्चन होता है। तो सबसे पहले हम लोग objective multiple choice multiple choice questions को कवर करेंगे। तो सेक्शन ए आता है जिसमें हमको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। इसमें हमारा सबसे पहले पैसेज आपको दिया जाता है। पूरा पैसेज आपको ध्यान से पढ़ना होता है। पूरा पैसेज पढ़ के आपको जो क्वेश्चंस के आंसर करने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, what surrounded the temple which was held in a green park, boys and girls, beautiful shops, light and songs, mango trees. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग और पैसेज के अकॉर्डिंग राइट आंसर हो जाएगा मैंगोज ट्रीज। क्या हो जाएगा? मैंगोज ट्रीज। देखो हमको जो पैसेज दिया उसी पैसेज के आधार पर हमको क्वेश्चंस के आंसर करने होते हैं, ठीक है। अदर से बाहर से आपको क्वेश्चंस के आंसर नहीं करने होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, all was green and peaceful, all was bright and day, bright and gay, what does it suggest? Noisy atmosphere, cosy atmosphere, sensational atmosphere, unhealthy atmosphere. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग हो जाएगा कॉजी एटमॉस्फेयर। क्या हो जाएगा? कॉजी एटमॉस्फेयर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which word in the passage is opposing of city, country, exhibition, atmosphere, rural. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा रूरल। क्या हो जाएगा? रूरल हो जाएगा। तो इसके हिसाब से हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसके हिसाब से हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। एक बार पैसेज को देख लेते हैं, पैसेज में कहीं जो है रूरल शब्द का यूज हुआ है कि नहीं हुआ है। We went for a walk in the country, we see exhibition, mango town, town है यहाँ पर, ठीक है। टाउन के अलावा यहाँ पर देखो पैसेज में क्या है, which word in the passage opposing of city का अपोजिट बताना है। सिटी का कंट्री तो हो नहीं सकता, एग्जीबिशन हो नहीं सकता, एटमॉस्फेयर हो नहीं सकता, तो ऑप्शन यहाँ पर डी आपका करेक्ट होगा, रूरल, ठीक है।
इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कहा गया है, the earth dot dot round the sun. तो यहाँ the earth moves the round sun, क्या हो जाएगा, the earth moves the round the round the sun, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है when I reached his home he dot dot. तो when I reached his home he had slept, क्या होगा, हैड स्लेप्ट होगा, क्या होगा, हैड स्लेप्ट होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा option number D had slept, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है what is the time dot dot your watch. तो what is the time dot dot by your watch, क्या होगा, बाय your watch, यानी कि टाइम यानी कि जब वॉच आएगा समय की तो वहां पर बाय का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा C, option number C. Next है सिलेक्ट दी मिस स्पेल्ड वर्ड, यानी कि इसमें कौन सा शब्द गलत, टेम्परेरी भी सही है, बिलीव भी सही है, इंफॉर्मेशन भी सही है और सेंचुरी भी सही है। यहाँ पर चारों शब्द सही है, यहाँ पर जो है मिस स्पेल्ड कोई भी नहीं है, लेकिन उन्होंने कहा है मिस स्पेल्ड, मिस स्पेल्ड, देखिए यहाँ पर कोई भी मिस स्पेल्ड नहीं है। हो सकता है इन्होंने कुछ दूसरा क्वेश्चन बना रहे होंगे, तो यहाँ पर सारे सही है, सेंचुरी भी सही लिखा हुआ है, टेम्परेरी भी सही लिखा हुआ है, बिलीव भी सही लिखा हुआ है और इन्फॉर्मेशन भी सही लिखा हुआ है, ठीक है। तो ऐसा टाइप का आपका एक आएगा क्वेश्चन एग्जाम में, तो आपको मिस स्पेल्ड मतलब कि इसमें कौन सी स्पेलिंग किसकी गलत है वो आपको चूज करना होगा, ठीक है। इसके बाद must hard work you get success. अब यहाँ पर आपको क्या करना है, इनको अरेंजमेंट में करना है, क्या करना, अरेंजमेंट करना है। तो यहाँ पर पहला आपको दिया गया option you must work hard get to success, you work hard must success to get, you must work hard to get success, success to get you must work hard. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा you must work hard, क्या बनेगा, you must work hard to get success, option number C वाला यहाँ पे आपका करेक्ट होगा, ठीक है। इसके बाद question number nine to ten, read the following passage from your text and answer the correction, correction option, ठीक है। Coorg is Kodagu, the smallest district of Karnataka, is home to evergreen forest, spices and coffee plantation. During the monsoon, it pours enough to keep many visitors away. What plantation are found in Coorg? Tea, coffee, spices, both B and C. इसके अकॉर्डिंग हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा option number D, both B and C. Next है choose the correct option to answer the following questions. पहला है pours enough in the passage given below means, तो pours enough in the passage given below above means क्या होगा, rainless, snow enough, rain enough, sunlight enough. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number D, sunlight enough, ठीक है। नेक्स्ट है Mandela become the first black president of South Africa.
दस मई उन्नीस सौ नब्बे, दस मई उन्नीस सौ चौरानवे, दस मार्च उन्नीस सौ चौरानवे, दस मई उन्नीस सौ बानवे। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दस मई उन्नीस सौ चौरानवे। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला यहाँ पे करेक्ट होगा, दस मई उन्नीस सौ चौरानवे। नेक्स्ट है who was Griffin, क्या हो जाएगा? Who was Griffin. तो who was Griffin ये क्या था? ब्रिलियंट, क्या था? ब्रिलियंट साइंटिस्ट था। क्या था? ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, ठीक है। यहाँ पर young scientist, old scientist, writer, none of these. यहाँ पर देखो कहीं भी ब्रिलियंट साइलेंट का जो है ब्रिलियंट साइलेंस साइंटिस्ट यहाँ पर कहीं यूज नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पर से young scientist, old scientist, writer, none of these. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नन ऑफ these. क्या करेंगे? नन ऑफ these करेंगे, ज़्यादा सुटेबल रहेगा, ठीक है। Kupiya is the name of the dress of people of Coorg, baker, martial man, Assamese. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पीपल ऑफ कूर्ग। क्या हो जाएगा? People of Coorg. Option number आपका ए वाला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। Lencho demanded dot dot from God, seventy pesos, sixty pesos, hundred pesos, two hundred pesos. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा हंड्रेड पीसोस। क्या हो जाएगा? Hundred pesos. ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हंड्रेड पीसोस। इसके बाद read the extra carefully and answer the correct option. Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with the those who favour fire. Who is the speaker in the above lines? Leader, teacher, poet, a boy. तो यहाँ पर जो भी लाइन बोल रहा है वो तो पोइट ही बोलेगा। क्या बोलेगा? पोइट बोलेगा, नहीं कवि, जो कवि लिख रहा है तो वही बोलेगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पोइट, ठीक है। In speaker's opinion the world would end in ice, fire, both ice and fire, none. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा both ice and fire, option number C. Max was present in the room of Ausable to kill him, take the report from him, keep an eye on him और मीट हिम। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा take the report from him. क्या हो जाएगा? Take the report from him, option number B आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है at the cleaning the doctor who treated Tricki was Mrs Pumphrey, Mrs Herriot, Max, none of these. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा mister Herriot, option number B.
Write the name of the writer of the the thief story. तो दी थीप स्टोरी के राइटर कौन है? ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए गए थे, Ruskin Bond, Robert Frost, Nick Max. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। क्या हो जाएगा? Ruskin Bond. Option number A आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है who is the poet of the poem the trees. तो दी ट्रीज के पोएम के जो राइटर हैं, पोइट हैं, वो कौन? Caroline Desni Norris, Adrienne Rich, Robert Frost. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C, Adrienne Rich. क्या हो जाएगा? Adrienne Rich. इसके बाद आता है सेक्शन बी, डिस्क्रिप्टिव टाइप का क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव टाइप आपको पूरा पैसेज पढ़ना है। यहाँ पर पैसेज थोड़ा ब्लर हो गया, बच्चे ने सही से फोटो नहीं खींच पाई। यहाँ पर आपको तब भी इतना तो दिख ही रहा होगा, तो ये पूरा आप देख लीजिए, ठीक है। इसके बाद ये क्वेश्चंस के आपको आंसर्स करने होते हैं पूरा पैसेज पढ़ के, जैसे what was what are the major benefits of social media, how can we communicate quickly and easily with pupils overseas, how social media can negatively impact our life, write synonyms for the word abroad from his passage, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर करना है। इसके बाद आता है हमारा राइटिंग का पोर्शन। क्या होता है? राइटिंग का पोर्शन आता है, जैसे write a letter to your sister telling her about visit in your historical place. और अगर आपको ये नहीं आता है तो आप क्या कर सकते हैं, नीचे वाला कर सकते हैं, write a letter to the chairman of municipal corporation of your city complaining against the inadequate supply of water in your area, ठीक है। तो दोनों में से आपको कोई एक यहाँ पर करना होगा, इसी टाइप का आपको जो है लेटर याद कर लेना है। Write an article of the following topic in science blessing of a course curse, ठीक है। हिंट्स है introduction, importance of blessing of science, curse of science, misuses of science, conclusion. और अगर आपको ये नहीं करना है तो आप नीचे वाला कर सकते हैं, अधिक जनसंख्या, ओवर पॉपुलेशन, बढ़ती जनसंख्या, introduction, today's problem, other problem associated, how to control, conclusion, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा ग्रामर का पोर्शन, ठीक है। ग्रामर के पोर्शन में क्या क्या पूछा गया वो भी हम लोग देख लेते हैं। Rewrite the following sentence by changing into indirect speech, तो इसको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है। कह रहा है Ram said to Hari the sun rise in the east, ये क्या है? ये हैबिचुअल फैक्ट है। क्या हैबिचुअल फैक्ट है? तो इसमें कोई चेंजमेंट नहीं किया जाएगा, सीधे बन जाएगा हमारा Ram told, Ram told Hari, Ram told Hari that करेंगे और इसके बाद the sun rises in the east कर देंगे। Ram told Hari that the sun rises in the east, simple बनेगा, ठीक है। इसके बाद है change the following sentence into passive voice. क्या करना है, इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। सिंपल है, देखो पैसिव वॉइस में कैसे इसको चेंज करेंगे, बिल्कुल सिंपल है, कुछ नहीं इसमें करना है।
देखो सबसे पहले क्या करना, जैसे यहाँ से डू से शुरू हुआ है तो पैसिव वॉइस भी इसके अगले वाले सहायक क्रिया जब डू के बाद क्या आता है, डू के लिए इज लेते हैं, क्या लेते हैं, इज लेते हैं, क्योंकि डू किसमें है, प्रेजेंट डेफिनेट में, तो अगले टेंस की सहायक क्रिया लेगा यानी कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की, तो इज हो जाएगा। Is a letter क्या बनेगा, is a letter क्या बनेगा, is a letter, ठीक है, is a letter, और इसके बाद बनेगा written, is a letter written by you, क्या बाय you कर देंगे, बस सिंपल है, is a letter written by you, simple है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है पंचुएट दी फॉलोइंग सेंटेंस, यानी कि इसको आपको पंचुएशन करना है। I said to him where do you live now, ठीक है, तो ये आपको क्या करना है, उसमें आपको बदलना है, क्या करना है, कामा इन्वर्टेड कामा लगाना है, ठीक है। तो कैसे लगाएंगे, I said to me comma करेंगे, इन्वर्टेड कामा शुरू करेंगे, वेयर का डब्लू बड़ा बनाएंगे, where do you live now में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और और जो है आपका इन्वर्टेड कामा क्लोज कर देंगे, ठीक है। Translate the following into English, translation इसका फॉलोइंग इंग्लिश में आपको ट्रांसलेशन करना है। आज भारत के कुछ शहरों के स्मार्ट बनाने का प्रयत्न जोरों पर है। इसका लक्ष्य शहर को स्वच्छ, सुंदर एवं आधुनिक सुविधाओं से युक्त बनाना है। इसके अंतर्गत कूड़े करकट का प्रबंधन, जनता शौचालय का निर्माण, बिजली और पानी की समुचित व्यवस्था आती है। तो इसको आपको इंग्लिश में ट्रांसलेशन करना होगा। अब आता है हमारा लिटरेचर का पोर्शन, यानी कि लिटरेचर से, तो देखते हैं क्या क्वेश्चन कह रहा है। Answer the answer the following question about thirty to forty words each. पहला है why was Lencho angry when he received the letter, और in Mandela's opinion what is the greatest wealth of nation. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, दोनों में से कोई एक यहाँ पे करना है, ठीक है। इसके बाद है why did Anne Frank think that paper has more patience than people. और अगर आपको ये नहीं करना है तो आप नीचे वाला कर सकते हैं, how do you know that bread is an important part of गांव लाइफ। तो यहाँ पर दोनों में से आपको कोई एक करना है, ऊपर दोनों में से कोई आपको एक करना है, ठीक है। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 26 में। तो क्वेश्चन नंबर 26 में क्या कह रहा है, answer any one of the following in about 60 word, explain the detail why is Assam known as a tea country. Next है how did the young seagull family react when he when he could not fly, ठीक है। तो दोनों में से आपको कोई एक करना है। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 में क्या कह रहा है, how is tiger in the zoo different from a tiger in the jungle, और write 4 lines of the any poem prescribed in your syllabus. तो आपको एक 4 लाइन की पोएम जरूर याद कर लेनी है, क्योंकि पोएम तो 100% आएगी, तो आपको वो जरूर याद होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद write the central idea any one of the following poems in about 40 to 50 words. Dust of snow, Amanda, the tree. तो डस्ट ऑफ स्नो याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, आपको यही एग्जाम में देखने को मिल जाएगी। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 20।
Nine, answer any one of the following in about thirty to forty words. पहला है why does Mrs Pumphrey think the dog's recovery is a triumph of surgery. Next है how is Ausable different from other secret agents. तो यहाँ पर आपको दोनों में से कोई एक यहाँ पे करना है, वो भी थर्टी फोर्टी वर्ड्स में, ठीक है। इसके बाद आता है question number thirty, answer any one of the following. क्या है? Answer any one of the following in about sixty words. Give a character sketch of Griffin. Why did Anil not hand over the thief of the police. तो यहाँ पर आपको सिक्सटी वर्ड्स में एक क्वेश्चन का आंसर करना है। तो करेक्टर स्केच ग्रिफिन का आप याद कर सकते हैं, करेक्टर स्केच हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में। तो इस तरह आपका क्लास टेंथ का इंग्लिश का हाफ ईयरली क्वेश्चन पेपर हो जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों में ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद बच्चों।